दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Zomato Ltd के साथ में टोटल में छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split, dividend and साथ ही साथ में Buyback अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है elegant marbles limited. Elegant marbles का जो शेयर प्राइस है वो थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Buyback अनाउंस कर दिया है थ्री हंड्रेड एटी फाइव रुपीस के हिसाब से। यानी कि अगर आप कंपनी को उनका एक स्टॉक Buyback के अंदर में वापस सेल करते हैं तो आपको एक स्टॉक के बदले में थ्री हंड्रेड एटी फाइव रुपीज मिल जाएंगे। एंड ये जो Buyback है टेंडर ऑफर के थ्रू रहेगा, मतलब आपको आपके स्टॉक्स को यहाँ पे टेंडर करना पड़ेगा एंड उसमें से कुछ स्टॉक्स आपके Buyback के लिए चले जाएंगे। एंड यहाँ पे Buyback की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्थ ऑफ जनवरी की रहेगी, यानी कि पांच जनवरी से पहले पहले आपके पास में एलिगेंट मार्बल्स के जितने भी शेयर्स होंगे सिर्फ उन्हीं को आप यहाँ पे टेंडर कर पाएंगे। एंड टेंडर करे हुए स्टॉक्स में से आपके कुछ स्टॉक्स यहाँ पे Buyback के लिए जाएंगे, सब के सब स्टॉक्स नहीं जाएंगे, तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखिएगा, काफी शेयर होल्डर्स को यहाँ पे कंफ्यूजन रहता है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एनपीएसटी लिमिटेड। एनपीएसटी का जो शेयर प्राइस है वो टू थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीस के आसपास में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को, यानी कि कल के दिन। तो कल छब्बीस दिसंबर के दिन कंपनी ने मीटिंग रखी है। इसका पर्पस रहेगा stock Bonus को लेकर के, मतलब कंपनी यहाँ पे stock Bonus अनाउंस करने जा रही है। एंड अगर कल कंपनी ने वन इस टू वन या फिर टू इस टू वन के रेशियो से Bonus अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। तो कल छब्बीस दिसंबर के दिन एनपीएसटी के शेयर के ऊपर में खास नजर बना के रखिएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है H M A agro industries limited. H M A agro industries का जो शेयर प्राइस है वो सेवन हंड्रेड रुपीस के आसपास में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो वो टोटल में दस स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे दस दस स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है न्यूजेन सॉफ्टवेयर लिमिटेड। न्यूजेन सॉफ्टवेयर का जो शेयर प्राइस है वो one thousand four hundred and thirty four rupees के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock Bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो दो स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी की रहने वाली है। तो आपके पास में गिने चुने दिन मौजूद है, न्यूजेन सॉफ्टवेयर के स्टॉक के ऊपर में नजर बना के रखिएगा।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वेदांता लिमिटेड। वेदांता लिमिटेड का जो शेयर प्राइस है वो टू हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड आप सभी को पता है वेदांता ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है इलेवन रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको ग्यारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर की रहने वाली है। तो कल का दिन छब्बीस दिसंबर का दिन, ट्यूसडे का दिन आप लोगों के पास में लास्ट चांस रहेगा वेदांता के शेयर को परचेस करने के लिए, ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Zomato Ltd. Zomato Ltd का जो शेयर प्राइस है वो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी एट रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड Zomato Ltd की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली यहाँ पे वी एल ए अंबाला करके एक काफी जाना माना रिसर्च एनालिस्ट है एंड वी एल ए अंबाला जो है सेबी रजिस्टर्ड भी है, तो कहीं ना कहीं आप इसे ट्रस्ट वर्दी मान सकते हैं। बेसिकली वी एल ए अंबाला ने जो है Zomato Ltd के स्टॉक के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीस का दिया है, यानी कि वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी एट रुपीस से लेकर के वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे वी एल ए अंबाला एक्सपेक्ट करके चल रहा है Zomato Ltd के शेयर के अंदर। और साथ ही साथ में वी एल ए अंबाला ने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि वन हंड्रेड एंड फोर्टीन रुपीस का है। तो एक प्रॉपर ब्रोकरेज कॉल यहाँ पर वी एल ए अंबाला ने जो है Zomato Ltd के शेयर के ऊपर में बना करके दिया है। एंड साथ ही साथ मैं आपको बता दूं सी एल एस ए फाइनेंशियल्स करके काफी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि ग्लोबली काफी ज्यादा वेल रिप्यूटेड है, इंडियन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं है, ग्लोबली काफी वेल रिप्यूटेड है। उन्होंने भी यहाँ पे जोमैटो के शेयर के ऊपर में जो है बाइंग रिकमेंडेशन दी है। तो कहीं ना कहीं आप वी एल ए अंबाला की स्टेटमेंट को भी थोड़ा सा चाहे तो फॉलो कर सकते हैं, एटलीस्ट Zomato Ltd के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। एक सौ अट्ठाईस रुपए से लेकर के एक सौ पचास रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे वी एल ए अंबाला एक्सपेक्ट करके चल रहा है Zomato Ltd के शेयर के ऊपर में with a stop loss of one hundred and fourteen rupees. तो जरूर से जोमैटो को वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split, dividend and buyback announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.